सो, एक परफेक्ट रश करने के लिए ना आपको दो चीज़ें सबसे ज़्यादा मैटर करती है। सबसे पहली चीज़ होती है हमारे मूवमेंट स्पीड एंड दूसरी चीज़ होती है हमारा fire power. And I know आप सभी बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो गए कि भाई Duo Active Skill का तो यूज़ करना है बट परफेक्ट कॉम्बिनेशन कौन सा होगा रशिंग के लिए जिसकी वजह से हम एक परफेक्ट रश करके एनिमीज को सेकंड में नॉक करके उस फाइट को विन कर जाए। अब इस परफेक्ट कॉम्बिनेशन को फाइंड करने के लिए ना मैंने cs rank में बहुत ही ज़्यादा मैचेस खेले एंड सभी में मैंने काफ़ी ज़्यादा रश करके गेम प्ले किया जिसकी वजह से आज के इस वीडियो में मैं आपको top three perfect duo active skill combination के बारे में बताने वाला हूं। तो चलो शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको वीडियो का फॉर्मेट बता देता हूँ जिससे कि आपको आइडिया लग जाएगा कि भाई वीडियो में होने क्या वाला है। तो जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि रश करने के लिए दो चीज़ें मैटर करती है, पहला होती है हमारी मूवमेंट स्पीड एंड दूसरा होता है हमारा फायर पावर। सो इस चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने दो कॉम्बिनेशन जो कि स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया है वो इन्हीं चीज़ों पर ध्यान देते हुए सेट किया है। तो जो पहला कॉम्बिनेशन होगा वो उन लोगों के लिए होगा जिनका भाई फायर पावर तो बहुत अच्छा है बट थोड़ा मूवमेंट स्पीड कम है, सो उसके लिए मैंने पहला कॉम्बिनेशन बनाया हुआ है। एंड दूसरा कॉम्बिनेशन उन लोगों के लिए है जिनके पास भाई मूवमेंट स्पीड है बट फायर पावर अच्छा नहीं है। एंड थर्ड वाला कॉम्बिनेशन आपको वीडियो के एंड में पता लगने ही वाला है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करने वाले हैं एग्रेसिव रश कॉम्बिनेशन के बारे में। सो इस स्किल कॉम्बिनेशन में ना सबसे पहले आपको तत्सुया कैरेक्टर को हमेशा लगा कर ही रखना है एंड जैसे ही मैच स्टार्ट होगा आपको आलोक कैरेक्टर को सिलेक्ट करके लगा लेना है। अब इसके जो पैसिव स्किल है उनमें आपको सबसे पहले केली कैरेक्टर को लगा लेना है जो कि आपको स्पीड देगी एंड उसी के साथ में आपको हयातो कैरेक्टर को लगा लेना है। अब हयातो के बारे में भी आगे मैं आपको बता देता हूँ एंड उसके बाद आपको वोल्फ्रा कैरेक्टर लगा लेना है। एंड ध्यान से सुनना है, यहाँ पर लोड आउट में ना आपको सीक्रेट क्लू ले जाना है। अब मैं आपको बता देता हूँ इन सभी का परफेक्ट यूज कैसे होगा एंड रश कैसे करोगे आप। तो यहाँ पर लोड आउट का फायदा देख लो, यहाँ पर सीक्रेट क्लू लगाने की वजह से मैंने यहाँ पर ईपी कन्वर्टर ले लिया है, उसी के साथ में स्पीड बूस्टर ले लिया है जिसकी वजह से मुझे एडिशनल स्पीड मिलेगी। एंड यहाँ पर आलोक कैरेक्टर की हेल्प से एंड तत्सुया की हेल्प से मैं बहुत ही जल्दी एनिमी के पास भी पहुंच जाऊंगा। एंड यहाँ पर देखो एनिमी आ गया है और एनिमी रेडी भी नहीं है और इसे मैंने नॉक भी कर दिया है। एंड अगर आपने मेरी एचपी नोटिस की होगी तो भाई मेरा एक एचपी भी कम नहीं हुआ है। नाउ क्लिप टू में देखो यहाँ पर मेरे को कितना ज्यादा एडवांटेज मिला है। यहाँ पर मैंने तत्सुया और आलोक का यूज करना स्टार्ट कर दिया है एंड उसी के साथ में मैंने कन्वर्टर और स्पीड बूस्टर भी ले लिया है। अब देखो मैं एकदम फुल्ली रेडी हूँ फाइट के लिए। अब यहाँ पर मैं एनिमी के ऊपर रश कर दिया, एक को नॉक कर दिया, ये एनिमी अब रेडी नहीं था, इसे भी मैंने नॉक। एंड यहाँ पर देखो ये एक और एनिमी बच रहा है, इसे भी मैं हेडशॉट देके खत्म कर दिया हूँ। एंड मेरा अगर आप एचपी देखोगे यहाँ पर भी तो एक भी एचपी कम नहीं हुई है, इसलिए क्योंकि यहाँ पर मैंने हयातो और वोल्फ्रा का यूज किया हुआ है जिसकी वजह से एनिमी मुझे ज़्यादा डैमेज नहीं दे पा रहा है और मैं एनिमी को ज़्यादा डैमेज दे पा रहा हूँ क्योंकि हयातो ना ज़्यादा आर्मर पेनिट्रेशन आपको प्रोवाइड करता है जिससे कि आप सामने वाले एनिमी को ज़्यादा डैमेज दे सकते हो। एंड यहाँ पर ये लोग मेरा क्वाड्रा छीन लेते हैं। अब ये जो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है ना इसमें मैंने ज़्यादातर ध्यान दिया है कि आपको ज़्यादा डैमेज ना पड़े।
अभी हम बात करने वाले हैं बैलेंस्ड रश कॉम्बिनेशन के बारे में। एंड इस कॉम्बिनेशन से अगर आपका एमिंग या फिर हेडशॉट कम लगता है सो वो चीज़ें आपकी सही हो जाएंगी एंड आप बहुत ही ईजिली किसी भी एनिमी के ऊपर एम कनेक्ट करके उसे हेडशॉट मार सकते हो या फिर उसे बॉडी शॉट से भी किल कर सकते हो। सो इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में आपको एक्टिव स्किल में सबसे पहले वुकोंग लगाना है, उसी के साथ में आपको तत्सुया कैरेक्टर का यूज करना है। एंड पैसिव स्किल में आपको सबसे पहले जोटा कैरेक्टर को लगा लेना है, उसके साथ में आपको हयातो कैरेक्टर लगाना है एंड then फिर आपको वुल्फ्रा कैरेक्टर को लगा लेना है। एंड लोड आउट में अगेन आपको सीक्रेट क्लू का यूज करना है। सो इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का सबसे परफेक्ट यूज यहाँ पर ये देखो, आप किसी भी सिचुएशन में क्यों ना हो, अगर आपको कहीं पे जाना है और अपने टीममेट्स को कवर देना है तो ऐसे में आप वुकोंग और तत्सुया का यूज करके अपने टीममेट्स के पास बहुत ही जल्दी पहुंच सकते हो एंड then अपने टीममेट्स को कवर भी दे सकते हो। अब यार इस क्लिप में देखो, यहाँ पर ना बहुत ही ईजी वे में मैं यहाँ पर रश करने वाला हूँ। यहाँ पर देखो सबसे पहले यहाँ पर सामने एनिमी की फाइट हो रही होती है मेरे टीममेट से। अब यहाँ पर मेरे को अचानक से एनिमी दिखता है, मैं वुकोंग बनता हूँ एंड तत्सुया का यूज करके इस एनिमी को देखो कितने ईजिली मार दिया। अब यहाँ पर एक और एनिमी है वुकोंग बन के मैं इसे भी मार देता हूँ एंड भाई इसे पता भी नहीं चलता कि मैं इसके पीछे हूँ। ऑल्सो जोटा की एबिलिटी से मेरी एचपी भी काफी हद तक बढ़ गई थी। नाउ मैं आपको बताने वाला हूँ थर्ड रश कॉम्बिनेशन के बारे में with the help of comment section. अब हाँ, आपको ना कमेंट में आपके हिसाब से जो सबसे बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन लगता है इन दोनों को छोड़ के वो आपको कमेंट करना है एंड जो कमेंट लॉजिकली मेरे को सही लगेगा उसे मैं पिन कर दूंगा। इस हिसाब से आपको ना थोड़ा सा शाउट आउट टाइप का भी मिल जाएगा एंड मेरे को एक और अच्छा सा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन पता लग जाएगा, उसी के साथ में जो ऑडियंस देख रही है उसे भी समझ में आ जाएगा एंड चांसेस are high कि आपके भी कैरेक्टर कॉम्बिनेशन को यूज करेंगे बहुत सारे लोग। बट वेट, मुझे पता है कि आपको हिडन प्लेसेस के बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं clash squad rank में। तो ऐसे में सामने आने वाले वीडियो पे क्लिक करो, मैं मिलता हूँ आपको उस वीडियो में।